असलामेकुम नाजरीन, हैपी नीजर, मैं हूँ आपकी हो सनम जावेद खान और आप देख रहे हैं आफ्टर शांट जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि नया साल शुरू हुआ और दो हजार बाइस हुआ टाटा बाइ बाइ पिच्छे साल ने जाते जाते अवाम के साथ साथ हमारे इदारे, हमारे कानूर और हमारे महिशत की भी जईताई फेरती पिच्छे साल हमारे स्यासदानों की परफॉर्मस देखते हुए आफ्टर शॉक्स टीम ने उनके लिए कुछ एवार्ड डिजाइन किये हैं तो हमारा पहला वॉर्ड है प्रोड्यू सूर ऑफ दी एयर का अवार्ड अपने नम किया है मर्यम नवास साहिबान क्योंकि दोहजार बाइस में जितनी जाली ओडीयोज और वीडियोज मर्यम नवास ने परड्यूस करवाई है इतनी शायद हॉलिवूड और बॉलिवूड पांच सालों में मिलके भी परड्यूस ना कर सके कोई नेव वाला बात नहीं मान रहा तो उसकी जाली तियार की गई वीडियो आउट कोई जज, कोई आफिसर साथ नहीं दे रहा तो उसकी जाली आउडियो आउट और हर जाली आउडियो वीडियो रिलीस करने के बाद महतरमा फखर से कहती है जी, तो चलते हैं अपने नेक्स्ट आवार्ड की तरफ जी, तो शाइनिंग स्टार आफ दी येर का आवार्ड जीता है इंपोर्टिट वजीरियाजम शेबाज शरीफ सहाव अरे रुकरुको पटवारियो, हमेशा की तरह आदी बात सुनकर मिठाईयां बाटने जा रहे हूँ शाइनिंग स्टार का एवार्ड उनको सबसे जादा बूट चमकाने पर दिया जा रहा है यह वो वाली शाइनिंग है जो आपको बड़े-बड़ों के बूटों पे नजर आती रही है जी तो हमारा अगला एवार्ड है सखी आफ्टी किया तो आपकी भरपूर तालियों में सखी ओफ दे येर का एवार्ड जाता है आसिफ अली जर्दारी सहाब को क्योंके 2022 में आसिफ अली जर्दारी सहाब ने दूसरी पार्टियों के लोगों को खरीदने के लिए अपना नहीं नहीं सिंध हकूमत के खजाने का मूँ खोल दिया किसी M.P.A. को 30 करोड दिये तो किसी M.N.A. को 40 से 50 करोड जर्दारी सहाब ऐसा दि रखते ही नहीं जिसमें सखावत ना हो को हमारी next category है खामखा आफ दी एर आवार्ड क्या खूब कैटेगरी है देखते हैं कौन है अगदार इस अवार्ड का खामखा आफ दे एर के अवार्ड अपने नाम किया है बिलो आइमिन विलावल बुटो जर्दारी साहिबा रहा है उन्हों ने पिछले आठ महीने में अपने गेर मुल्की दौर पर तकरीबं दो अरब रुपे खामखा उड़ा दिये और उनके इन दौरों का पाकिस्तान को एक तक्के का भी फाइदा नहीं हो इसलिए यह मिस्टर खामखा करार पाएं जी तो नाजरीन चलते हैं अपने नेक्स्ट आवाड की तरह क्या कमाल की कैटेगरी है देखते हैं यह वाड किसके हिस्ते में जाता है तो जनाब यह वाड जाता है मौलाना फजूर रह्मान साहब को क्योंकि पिछ्टे साल इनको सबने लारे लपो पही लगाए रखा है कभी बचारे को सदर बनाने का लारा तो कभी खान साहब को नाहिल कर देंगी और तो और खान साहब को जेल में बंद करने का भी लारा लगाया गया पूरा साल उनको लारो पही रखा यहां तक के 2020 आ गया मुझे तो लगता है अगली बार भी यह जनाब जीते हैंगे जी तो अगला एवार्ड है वैसे तो यह एवार्ड PDM के हर मेंबर का बनता है मगर देखते हैं कौन है वो खुशनसीब जिसको यह एवार्ड मिला है मारियम औरिंग जेव साहिबा 2022 में जितनी बेद तुकी और बगैर सरपेर की प्रेस कांफरस्स मुतरमा ने की है यह एवार्ड इसी वज़ा से उनको दिया जाए जी तो इसके साथ ही मुझे दीजिये इजादत क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा कामन सेक्शन में जरूर बताईए मेरी और मेरी टीम की तरफ से हैपी न्यू येर